हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में आप देखने वाले हैं कि WordPress लॉगिन करते टाइम में जो WordPress का लोगो आपको शो करता है, उस लोगो को आप चेंज करके अपना लोगो कैसे लगा सकते हैं, इस वीडियो में आप यही देखने वाले हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले दोस्तों, आपको अपना जैम्प ओपन कर लेना है। जैम्प ओपन करने के बाद WordPress का डैशबोर्ड ओपन कर लेंगे। तो यहाँ पे हम टैप कर रहे हैं wp-admin। इस लोगो को कैसे चेंज करेंगे, इसको चेंज करके अपना लोगो आप कैसे यहाँ पे लगा सकते हैं, आज के इस वीडियो में यही आप देखने वाले हैं। तो चलिए हम अपने WordPress को लॉगिन कर लेते हैं। यहाँ पे आपको यूजर नेम और पासवर्ड डाल करके इसको लॉगिन कर लेना है। लॉगिन करने के बाद आपको जाना है प्लगइन वाले सेक्शन में। प्लगइन वाले सेक्शन में आने के बाद यहाँ आपको एड न्यू का एक ऑप्शन दिखेगा, इस पे क्लिक करना है। आपको यहाँ पे सर्च करना है W P tools, W P T double O L S tools. इसको जैसे आप सर्च करेंगे तो आपको यहाँ पे एक प्लगइन दिखेगा WordPress more than thirty WordPress tools. इसको आपको इंस्टॉल कर लेना है और इंस्टॉल करने के बाद इसको एक्टिवेट भी कर लेना है। ये अभी इंस्टॉल हो रहा है, थोड़ा सा वेट कर लेंगे हम। ये इंस्टॉल हो चुका है। इंस्टॉल होने के बाद अब हम इसको एक्टिवेट कर लेते हैं। ये एक्टिवेट हो चुका है। जैसे ही एक्टिवेट हो जाएगा, यहाँ पे आपको एक ऑप्शन दिखने लगेगा डब्ल्यू पी टूल्स का। इस पे जब आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने इस टाइप का पेज ओपन होगा और यहाँ पे आपको एक ऑप्शन दिखेगा जनरल सेटिंग का। यहाँ जनरल सेटिंग पे क्लिक करना है। जनरल सेटिंग पे क्लिक करने के बाद इसको आप नीचे स्क्रॉल करेंगे। स्क्रॉल करने के बाद यहाँ जब आप नीचे आएंगे तो यहाँ पे एक ऑप्शन दिखेगा आपको replace WordPress logo at login form. Login form के टाइम में जो WordPress logo आता है उसको रिप्लेस यहाँ से हम कर सकते हैं। इसके लिए दोस्तों यहाँ पे आपको लोगो का यूआरएल डालना पड़ेगा, जो भी लोगो का लिंक है वो डालना पड़ेगा और उसका हाइट विड्थ जो है वो पिक्सल में यहाँ पे आपको डालना पड़ेगा। इसके लिए दोस्तों हम क्या करेंगे, आएंगे अपने मीडिया वाले सेक्शन में। मीडिया वाले सेक्शन में आने के बाद जो भी आप लोगो लगाना चाह रहे हैं, जैसे कि अभी यहाँ पे हम ये लोगो लगाएंगे, अगर आपका लोगो इस मीडिया वाले सेक्शन में नहीं है तो आप एड न्यू पे क्लिक करके यहाँ पे लोगो अपलोड भी कर सकते हैं। तो अभी दोस्तों हमारा लोगो यहाँ पे अपलोड है पहले से, तो हम इस पे क्लिक करेंगे। इस पे क्लिक करने के बाद दोस्तों देखिए यहाँ पे यूआरएल आपको दिख रहा है, फाइल यूआरएल। इसको यहाँ से कॉपी कर लेना है हमको। इसको कॉपी कर लेंगे और देखिए दोस्तों यहाँ पे लोगो का जो हाइट और विड्थ है ये यहाँ पे हमको शो हो रहा है two hundred by fifty nine pixel. ये लोगो का हाइट और विड्थ है। अगर आप हाइट और विड्थ इससे कम रखना चाह रहे हैं तो वो आप हाइट विड्थ कम करके आप लोगों को इंपोर्ट कर सकते हैं। अगर आप हाइट और विड्थ कम रखना चाहते हैं तो आप कम करके लोगों को इंपोर्ट कीजिएगा। ये हाइट और विड्थ है two hundred by fifty nine और ये हमारा लोगो का लिंक हो गया। ये हम यहाँ से कॉपी कर लिए। कॉपी करने के बाद हमको फिर से वो डब्ल्यू पी टूल्स वाले सेक्शन में आना है। यहाँ पे जनरल सेटिंग पे क्लिक करेंगे। यहाँ नीचे आने के बाद यहाँ पे जो हम यूआरएल कॉपी किए थे वो पेस्ट कर देंगे। पेस्ट करने के बाद यहाँ पे two hundred by fifty nine pixel था, यहाँ पे हम 59 डाल देंगे। ये लोगो का लिंक, लोगो का हाइट और विड्थ पिक्सल में डालने के बाद आपको नीचे स्क्रॉल करना है और यहाँ सेव चेंज का बटन होगा, उस पर आपको क्लिक करना है। सो हम सेव चेंज पे क्लिक कर दिए तो ये सेव हो चुका है। अब क्या करेंगे, अब हम इसको चेक कर लेते हैं। इसको लॉग आउट करके, इसको हम जैसे लॉग आउट करेंगे, देखिए दोस्तों यहाँ पे जो है हमारा लोगो आ चुका है। तो आज के वीडियो में आपने ये सीखा कि आप लोगो को कैसे चेंज कर सकते हैं WordPress login page से। दोस्तों अगर आपका कोई क्वेश्चन है कमेंट सेक्शन में जाकर के जरूर कमेंट करें, आपके सभी कमेंट का आपको रिप्लाई मिलेगा। Thank you so much.